आज मैं आपको इनके फेस पर शेनाज का गॉल्ड फेशल बताऊंगी यह देखिए 24 केरट्स गॉल्ड फेशल है यह ओली ड्राई सभी परकार के स्कीन के लिए बहुत अच्छा फेशल है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका बहुत ही सुन्दर पैकिंग है इसकी और इसका जो रेट है 1000 के करीब इसका रेट है और यह देखिए इसमें शैनाजी का मोनोग्राम भी बना हुआ है कि इसमें हमारी जो है पांच डी पांच किटा इसके अंदर रिद्द देखिए ऐस सब्से पहले हमारा है इस कड़ी गूर्ड जैल है और इसका मास्क ہے impressed इसकी पैकिंग इस तरीके से है बीच dinे से इस तरीके से पैकिंग खुलेगी सबसे पहले हम फेज पर इसक्रब लगाएंगे थोड़ा सा इसक्रब हम हाथ में निकाल लेंगे और हम इसको फेज पर अपलाई करेंगे 5 मिनट के लिए हम इसक्रब लगा करके छोड़ देंगे शेयनाज जी के अधिकतर सारे प्रोडेक्ट जो हैं बहुत ही अच्छे हैं रिजल्ट बहुत अच्छा है हमने इसक्रब फेज पर लगा दिया है अब हम टोनर लगाएंगे थोड़ा सा टोनर लेंगे और हलकेल के हाथ से हम टिप से मसाज करेंगे यह देखिए हम टोनर ले लिया है हमने हलकेल के हाथ से हम फाइब मिनट बाद मसाज करेंगे हमारी फाइब मिनट की मसाज हो गई है सेकिन नमबर पर हम यह क्रीम लेंगे फाइब मिनट की इसक्रब से मसाज करने के बाद हम फाइब मिनट क्रीम से मसाज करेंगे फेशल की स्टेप मैंने अपनी पहले वीडियो में डाल चिकी हूँ है पहले हमने इनके ब्लीच करी थी ब्लीच की वीडियो इनके हम पहले डाल चुके है इसके बाद हम इनके फेशल कर रहे है फस्ट नमबर पर हमने इसक्रब लगा दिया सेकिन पर हमने क्रीम यूज करी है अब हम थर्ड नमबर पर हम इनके जो गोल्ड जेल है गोल्ड जेल यूज़ करेंगे फेशल की किट से हम इसमें तीन चार फेशल अराम से कर सकते हैं स्टैप हमारे फेशल के अच्छे होने चाहिए ठीक होने चाहिए हमारे को स्टैप्स की जानकारी होनी चाहिए अगर हमारी स्टेप सही होंगे तो हमारे फेशल का ग्लोब बहुत अच्छा आएगा फेश पर आप फेशल की स्टेप्स मेरी पहले वीडियो मैंने डाली हुई है उसमें देख सकते हैं अब हम इनकी गोल्ड जल से मसाज कर रहे हैं 55 मिनट्स आप मसाज कर सकते हैं इसका फेशल बहुत अच्छा है इसका गोल्ड डायमंड बहुत अच्छे फेशल है सभी फेशल बहुत अच्छे हैं आपको किसी फंक्शन वगारा में जाना है तो इसका गोल्ड डायमंड फेशल करवा सकते हैं आप अब देखिए इनके गोल्ड जल से हमने मसाज कर दी है अब इनके फेश पर ग्लो देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो आया है आप ने जब इनके हमने पहली वीडियो में ब्लीच करी थी आप इनका स्कीन देखते किस तरीके से थोड़ी डेड़ स्कीन हो रही थी काफी इसका स्क्रब बहुत अच्छा है इसे डेड़ स्कीन रिमूव होती है फेश पर ग्लो आता है सभी परकार के स्कीन के लिए फेशील बेस्ट हाइ यह देखिए अवं इनके घड़ेइटสह days एस तरीके से आप टावल वाले इनके जो हम हम वाईट हैं तावल वाले हैं यह देखे हम टावल से इस तरीके से दबाएंगे इस तरीके से निकाल देंगे इस तरीके से हलके हाथ से दवाएंगे इस तरीके से निकाल देंगे वाइट हैट से ब्लेक हैट निकालने के बाद हम फिर दुबारा से हलकी सी मसाज कर देंगे क्योंकि हमारे वाइट हैट ब्लेक हैट निकलने के बाद हमारे रॉम चिद्र जो हैं खुल जाते हैं उपन पॉर्स हो जाते हैं उनको बंद भी करना चाहिए जिस से हमारे डस्ट वगेरा न जा पाए अब हम इनकी दो तिन में मसाज करेंगे वाइट हैट निकलने के बाद ब्लेक हैट निकलने के बाद हमने इनकी मसाज कर दी है अब हम इसको टिशू पेपर गिला करके हम इस तरीके से यह देखिए हमने इसको पोच दिया है इसको पोचने के बाद हम इनके जो हमारा गोल्ड मास्क है अब हमारा फेशल पूरा हो गया है अब हम इनके गोल्ड मास्क है उसको हम लगाएंगे इनके फेश पर यह देखी यह गोल्ड मास्क है इसका अब हम इसको लगा करके इस तरीके से हम इसे लगाएंगे इस पैक को लगाने के बाद हम इस मास को लगाने के बाद हम इसको 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे जब ये सूख जाएगा ये देखिए हम इसको इस तरीके से लगाएंगे और इसको हम छोड़ देंगे 15-20 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे हमने लगा के छोड़ दिया है मासक अब देखिए हमारा ये मासक जो हमारा सूख गया है कई बार क्या होता है कि मासक जो है कई लोग जैसे पी लोफ होता है इस तरीके से उतार देते हैं ये देखिए इस तरीके से ये पी लोफ परके उतार देते हैं लेकिन अगर आपको इसका अच्छा और अच्छा रिजल्ट चाहिए तो इसके लिए हमारों को इसको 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 इ इससे हमारे फेस पर और गलो आएगा कि देखिए हमने जब ब्लास्ट में जो मास्क लगाया था मुस्की भी मसाज कर रहे हैं इससे बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इसका जो मास्क है वो थोड़ा टाइटनिंग लाएगा फेस पर यह फेशल कोई भी करवा सकता है गर्ल्स करवा सकती है इसका क्लीन अप करवा सकते हैं जिसकी एज 40 प्लस है वो भी करवा सकता है यह देखिए इनके इनका फेशल हो चुका है कि आप इनके फेश पर कितना फर्क देख सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए